आज भारत के संविधान को बनाने वाले बाबा भीमराव अंबेडकर का जन्मदिन और इस मौके पे आज पश्चिम बंगाल समाजवादी पार्टी की ओर से उन्हें श्रद्धांजलि पेश की गई। समाजवादी पार्टी के नेताओं ने इस मौके पे कहा कि आज भारतीय जनता पार्टी बाबा भीमराव अंबेडकर के बनाए गए संविधान को बदलना चाहती है, लेकिन जब तक इस देश में समाजवाद जिंदा है, इनका ये ख्वाब कभी पूरा नहीं होगा। इस अवसर पर समाजवादी पार्टी के प्रदेश कार्यालय में एक दावत इफ्तार का भी आयोजन किया गया, जिसमें सपा नेताओं ने देश की मौजूदा हालात पर चर्चा की।
पार्टी प्रदेश कार्यालय में पार्टी की तरफ से एक इफ्तार पार्टी का प्रोग्राम रखा गया था, जिसमें सभी लोगों ने हावड़ा से, कलकत्ता से, भाई साहब प्रदीप मिश्रा जी उड़ीसा से, ये लोग सब प्रोग्राम में शिरकत हुए और समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष आदरणीय किरण नंदा जी, समाजवादी पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष मानस भट्टाचार्य जी, अफरोज़ भाई, वसीम खान, अकील भाई, अख्तर भाई, सभी लोगों ने आज शिरकत की और देश में अमन, शांति और भाईचारे के लिए आज दुआ की गई कि देश में अमन, शांति बनी रहे, भाईचारा बना रहे, हमारा संविधान बचा रहे और साथ ही साथ आज हमारे परम पूज्य बाबा भीमराव अंबेडकर जी का जन्मदिन था, उनके माल्यार्पण उनको किया गया, आदरणीय किरण नंदा जी ने माल्यार्पण किया और संविधान बचाने के लिए कसम भी खाई गई कि आज उनके जन्मदिन पर हम लोग कसम खाते हैं, शपथ लेते हैं कि संविधान बचाने के लिए समाजवादी पार्टी हर कोशिश, हर मुमकिन प्रयास करती रहेगी आखिरी दम तक। देखिए, बहुत मुश्किल से, बहुत जद्दोजहद के बाद आज़ादी मिली, जिसमें कभी कोई सोचा भी नहीं था कि ऐसा दिन आएगा कि जहाँ पर जातिवाद, धर्मवाद, भेदभाव, ऊंच नीच हावी हो जाएगा। ऐसा सोच करके आज़ादी के दीवानों ने अपना खून नहीं बहाया था। लेकिन दुख की बात है कि एक ऐसी सरकार आई है जो देश को, संविधान को, आपसी भाईचारे को, देश की एकता और अखंडता को सबको तोड़ना चाहती है। यही मैसेज हम देना चाहते हैं पार्टी की तरफ से कि इस चीज़ को हम लोग को नहीं करना है। पार्टी को, पार्टी के संविधान को, देश की एकता को सब कुछ बचाए रखने के लिए हम लोग भरसक प्रयास करते रहेंगे, आखिरी दम तक लड़ते रहेंगे, आखिरी खून तक लड़ते रहेंगे ताकि हमारा संविधान सुरक्षित रहे। बाबा भीमराव अंबेडकर के सपनों का जो हिंदुस्तान था वो महफूज रहे। यही आज हमारी उनके जन्मदिन पर हमारी ये कामना और विश्वास हम लोग यही करते हैं, इसी पर हमारा संघर्ष जारी रहेगा। देखिए, कुछ लोग हैं जिनको सत्ता में पहुंचने के लिए सिर्फ हिंदू और मुसलमान ही रास्ता दिखाई देता है, वही लोग ऐसी बात करते हैं। बात बाकी सब लोग चाहते हैं कि देश में एकता बनी रहे, अखंडता बनी रहे, संविधान बना रहे और बाबा साहब के सोचने का जो तरीका था, जो ऊंच नीच का भेदभाव था, वो सब जो है न रहे। लेकिन अफसोस की बात है, दुख के साथ ऐसा कहना पड़ता है कि ऐसा गुमराह कर रही है भारतीय जनता पार्टी कि देश को भी बांटना चाहती है, भाईचारे को भी बांटना चाहती है, संविधान को मिटाना भी चाहती है। बहुत दुख की बात, अफसोस की बात है कि अगर आज आज़ादी के दीवानों ने जब अपने लहू को आखिरी दम तक इस मिट्टी के लिए बहा दिया, इस संविधान के लिए बहा दिया, आज़ादी के लिए बहा दिया, अगर उनकी आत्मा सुनती होगी, देखती होगी तो उनको बहुत अफसोस होता होगा। और हम चाहते हैं कि हमारा देश खुशहाल रहे। इस रमज़ान के पवित्र महीने में मैं दुआ करता हूँ खुदा से कि हमारा देश महफूज रहे, हमारा हिंदू मुस्लिम का जो भाईचारा है, सेवई की मिठास बनी रहे, होली की मिठास, दीपावली की मिठास बनी रहे। मेरी यही खुदा से इस रमज़ान के महीने में दुआ करता हूँ कि ये मिठास जो सदियों से बनी है, ये सदियों तक बनी रहे। जब तक देश मेरा महफूज है, जब तक मेरा देश कायम है, तब तक ये मिठास बनी रहे। मैं खुदा से यही दुआ करता हूँ रमज़ान के इस पवित्र महीने में।